O R O P one rank one pension का पहला किस्त यानी पहली इंस्टॉलमेंट और साथ ही साथ यहाँ पर जो O R O P two का रिवीजन हुआ है उसके बाद कितना पैसा यहाँ पर जो है एक्चुअली ARREAR बन रहा है, ये सारा कुछ हमने एक फॉर्मूला तैयार किया और यहाँ पर पूरा कैलकुलेशन करके निकाला है। इसको हम इस वीडियो में देखेंगे। वहीं यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट ट्वीट जो कि हर मोहिंदर सिंह जी के द्वारा निकल के आई है, वहीं यहाँ पर दूसरी जो ट्वीट है वो केपी सिंह जी के द्वारा निकल के आई। इन सब चीज़ पे हम यहाँ पर चर्चा करेंगे ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके। उससे पहले सभी पेंशन धारक पूर्व सैनिकों को राम राम। अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, नीचे एक सब्सक्राइब का बटन होगा, उस बटन को दबा लीजिए ताकि आपको आने वाले समय O R O P arrear welfare जैसी तमाम न्यूज़ मिल सके। साथ ही साथ एक घंटी भी होगी, उस घंटी को दबाना ना भूलें ताकि आपको अपडेट जो है ओ आर ओ पी का फ्री में मिल सके। चलिए हम न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं सब कुछ। तो देखिए यहाँ पर कुछ कैलकुलेशन हमने की है, सिपाही रैंक के यहाँ पर है और 17,130 का यहाँ पर बेसिक पे है। मल्टीप्लाई बाई टू करेंगे तो चौंतीस हज़ार रुपये यहाँ पर जो है दो सौ साठ रुपये पे बनता है, जिसको हमने फर्दर जो कैलकुलेशन किया तीस से मल्टीप्लाई करेंगे और डिवाइडेड बाई हंड्रेड यानी कि सौ से डिवाइड करेंगे तो हमारा फुल जो पेंशन बनेगा वो दस हज़ार दो सौ अठहत्तर रुपये यहाँ पर बन जाता है। और then उसके बाद उसको हम लोग दो से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर जो है पाँच हज़ार एक सौ थर्टी नाइन रुपीज़ जो है लगभग मतलब पाँच हज़ार एक सौ चालीस रुपये जो है यहाँ पर हमारा निकल करके आता है टोटल राउंड फिगर। तो ये यहाँ पर हमने कैलकुलेशन की है। वहीं यहाँ पर आप भी अपना कैलकुलेशन इसी टाइप से कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए 22 जनवरी की इंपॉर्टेंट ट्वीट निकल करके आई है जो कि बड़ी जानकारी शेयर की गई है हर मोहिंदर सिंह जी के द्वारा। इसमें इन्होंने लिखा है कि जो दो ओ आर ओ पी है, जे सी ओज और ओ आर्स को यहाँ पर डिफरेंट ऑफ अप्रोक्सीमेटली इन्होंने बताया कि 5000 का यहाँ पर डिफरेंस देखा गया है। जो लोग 1 जनवरी 2016 से पहले रिटायर्ड हुए हैं, चार्ट सेवन जो टेबल सेवन आया था उसमें उनको जो है पाँच हज़ार रुपये कम मिल रहा है, जबकि जो कि एक छः एक जनवरी 2016 के बाद रिटायर्ड हुए हैं, चार्ट जो यहाँ पर टेबल एट था उसके अनुसार उनको यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये ज़्यादा मिल रहा है। तो ये सारी चीज़ जो है इन्होंने बताई कि डिस्क्रिपेंसी पाई गई है। वहीं यहाँ पर जो हमारे केपी सिंह जी है, इन्होंने नरेंद्र मोदी को हैशटैग करते हुए, टैग करते हुए इन्होंने कहा है कि महोदय आपसे आग्रह करूंगा कि आप फौजियों को ओ आर ओ पी टू देकर जे सी ओ और जवानों को पागल बना दिया है कि अब वे क्या करें। इनका यहाँ पर साफ-साफ कहना है कि फौजी अफसर के लिए ही ओ आर ओ पी था और उनको पैसे की ज़रूरत है, जवानों के ओ आर ओ पी का पैसा भी उन्हें को दे दिया जाए। इन्होंने मतलब तंज कसते हुए कहा है क्योंकि जवान तो सिर्फ और सिर्फ शहीद होने के लिए है। यानी कि यहाँ पर जो बेनिफिट है आपको पता होगा कि ओ आर ओ पी का जो मेन बेनिफिट है वो ऑफिसर्स को मिला है, उसके बाद ओ आर्स को थोड़ा मिला है और then उसके बाद सबसे कम जे सी ओज़ को मिला है। तो इनका भी गुस्सा जायज़ है, बट यहाँ पर देखते हैं कि क्या यहाँ पर कुछ बदलाव होता है या फिर कोई अपडेट निकल के आती है। सारा इन्फॉर्मेशन मैं प्रोवाइड करता हूँ अपने चैनल के माध्यम से बिल्कुल फ्री में। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद, जय भारत।